Class 10 के Exercise 13.2 का Question No.1 है हमारे पास Question में हम से बोला गया है A solid is in the shape of a cone standing on a hemisphere with both their radii being equal to 1 cm and the height of the cone is equal to its radius Find the volume of the solid in term of pi Question में हम से बोला गया है कि एक solid है जो किस shape में है वो इस shape में है कि एक hemisphere है यह क्या है hemisphere है और इस hemisphere के उपर जो है एक cone रखा हुआ है इस shape में जो है एक solid है Question में हम से बोला गया है कि जो radius है दोनों की यानि कि इस cone की भी जो radius है और इस hemisphere की जो radius है वो दोनों की दोनों same है जो कि कितनी है इसकी value one centimeter है ठीक है यानि कि यह चीज़ जो है यहां से लेके यहां तक यह one centimeter है ठीक है अब आगे हम से बोला गया है and the height of the cone is equal to its radius और जो height है कौन की यानि कि यह वाला portion यह जो है यह ठीक है यह यह जो है वो भी कितना है जितनी इसकी radius है उतनी ही इसकी height है तो इसकी radius कितनी है सेंटीमिटर जिसकी height भी कितनी हो जाएगी one centimeter तो इस condition के base पे हमसे बोला गया है find the volume of the solid in term of pi तो हमें यह जो solid बना है जिसके उपर एक hemisphere के उपर कौन रखा हुआ है इस तरीके से जो solid बना है इस arrangement से उसका हमें volume निकालना है pi की term में ठीक है तो देखिए pi की term का मतलब यह है कि जब जो इसका answer आए उसमें pi होना चाहिए ठीक अब देखिए सबसे पहला काम आप क्या करेंगे इस question का volume निकालने के लिए पहले हमें जो hemisphere है उसका volume निकालना पड़ेगा और जो फिर cone है उसका volume निकालना पड़ेगा दोनों को हमें add करना पड़ेगा इस तरीके से हम इसका volume निकालने का formula होता है 2 upon 3 pi r cube ठीक है हमें इसमें 2 upon 3 pi तो constant होता है r हमें चाहिए है r हमारे पास है ठीक अगर हम cone की बात करें तो cone का जो volume निकालने का formula होता है वो होता है 1 upon 3 pi r square h ठीक है तो 1 upon 3 pi तो constant है r चाहिए होता है जो की है और h चाहिए होता है जो की हमारे पास है तो बड़े आसानी के साथ इसका volume निकाल सकते हैं तो यहाँ पर पहले हम यहाँ पर लिख लेंगे 4 cone जब cone के लिए हम लिखेंगे cone की जो height है हमारे पास जो height है cone की वो कितनी है 1 cm है और जो इसकी radius है r वो भी कितनी है 1 cm है ठीक इसी तरीके से अगर हम बात करते हैं 4 hemisphere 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 अगर हम hemisphere की बात करते हैं तो इसके लिए जो r है वो कितनी है वो भी 1 cm है ठीक है तो आप हमें volume निकालना है तो volume of solid volume of solid जो solid हमारे पास उसका volume क्या हो जाएगा volume of volume of cone plus volume of hemisphere ठीक है तो volume of cone जो हो जाएगा उसका formula होता है 1 upon 3 pi r square h और प्लस जो hemisphere का volume हो जाएगा वो क्या होता है 2 upon 3 pi r square h ठीक सोरी pi r cube अब हमें यह पता है कि कि दोनों की r और h सेम सेम है तो हम क्या गड़ सकते हैं common निकाल सकते हैं देखिए एक तो upon में 3 3 है तो एक तो 1 upon 3 common आ जाएगा ठीक pi दोनों में है pi बाहर आ जाएगा r square और r की power 3 में से r square बाहर आ जाएगा कम वाला common होता है h नहीं है h अंदर रहेगा तो h रहेगा प्लस h रहेगा यहां से बाकी चीज़े बाहर आ गई है 2 upon 3 में से 1 upon 3 बाहर आ गया उपर 2 बचा pi बाहर आ चुका है r की power 3 में से 2 power बाहर आ चुकी है तो अंदर r बचेगा ठीक तो अब हम क्या करेंगे 1 upon 3 को ऐसी रखेंगे pi को हम pi की value यहां पर नहीं रखेंगे क्योंकि जो value चाहिए जो हमें volume चाहिए वो pi की term में चाहिए ठीक है अब r, r कितना था हमारे पास 1 तो 1 के उपर power 2 और into h कितना था हमारे पास 1 ही था ठीक है plus 2 into r कितना था हमारे पास 1 ही था तो अब अगर हम देखते हैं तो 1 upon 3 into pi और into 1 के उपर कुछ भी power हो 1 आएगा और यहां पर 1 और 2 ones are 2 और यह जब जोड़ेंगे इनको कितना आजाएगा 3 से यह वाला 3 खतम कर सकते हैं जो हमने 3 से 3 खतम कर दिया तो हमारे पास बच्चा 1 की pi से करेंगे pi आएगा फिर pi की 1 से करेंगे तो pi आजाएगा तो यह कितना आया pi cm3 ठीक है तो यह जो है pi की term में जो है इसका volume आ चुका है जो कि कितना आया है pi cm3 यह इसका answer